नमस्कार मैं हूँ खुश्बू हजारे आप देख रहे हैं खबर ठिकाना हिजाब को लेकर अभी सुनवाई कोर्ट में चल रही है और इंट्रीम ओर्डर्ज जो कोर्ट ने दिये हैं वो ये दिये हैं कि जब तक इस पूरे मामले पर फैसला नहीं आ जाता है तब तक लॉइन ओर्डर मेंटेन करना है पुराना जो ढर्रा चल रहा था उसी पर चलना है यानि कि स्कूल की तरफ से जो ड्रेस कोट दिया हुआ है वही पहन कर स्कूल जाना है हिजाब का इस्तमाल नहीं करना है जब तक हिजाब पर बहस नहीं हो जाती लेकिन लोग है कि चुप होने का या घर बैठने का नाम ही नहीं ले रहे हिजाब को लेकर आज एक बार फिर से एक नई बात सामने आई है एक student को जब हिजाब पहन कर परिक्षा देने के लिए मना किया तो student ने कहा मैं हिजाब तो नहीं खोलूंगी चाहे परिक्षा छोड़ दूँ यह मामला शिव मोगा के एक स्कूल का है जहां पर एक student एक्जाम देने आई थी लेकिन वो स्कूल ड्रेस के साथ हिजाब पहन कर आई अब स्कूल वालों ने जब उसे कौट के ओर्डर समझाए कि कौट ने ओर्डर दिया है कि आपको अभी हिजाब नहीं पहनना है यह मामला भी कौट में चल रहा है आप हिजाब उतारोगे तब ही आपको एक्जाम देने दिया जाएगा तो उस student ने कह दिया कि मुझे एक्जाम नहीं देना अगर मैं एक्जाम दूँगी तो हिजाब पहन कर ही वरना बिना हिजाब तुम्हें परिक्षा भी नहीं दूँगी वहीं एक और जगर से खबर आई है कि हिजाब को लेकर प्रदर्शन करने वाली लड़कियों ने अब भगवा कलर के हिजाब पहन लिए हैं और इस तरह के हिजाब पहन कर उन्होंने स्कूल में जाने की कोशिश की वहीं कुछ स्कूल की ऐसी भी विडियो आई है जहां पर स्टूडेंट्स हिजाब पहन कर स्कूल में इंटर होने की कोशिश करते हैं स्कूल उन्हें रोकता है तो स्टूजिंट्स अपने फैमिली वालों को बुला देते हैं, फैमिली वाले कहते हैं कि इन्हें अंदर जाने दो, अंदर जाकर भी तो ये हिजाब उतार सकते हैं लेकिन स्कूल उन्हें अलाउड नहीं करता है करनाटक में ये जो किस्सा शुरू हुआ उससे पहले किसी को हिजाब पहनने की जिन ही नहीं थी, बिना हिजाब के स्टूडिंस आराम से जा रहे थे, लेकिन उस किस्से को अब बहुत जादा तूल दिया जा रहा है और फिलहाल कोट में इस पर डिसकेशन चल रहा है, उसके बावजूद जिस तरीके से प्रदर्शन किया जा रहा है क्या आपको नहीं लगता है कि अब हिजाब को स्कूल में पहन कर जाना एक जरूरत नहीं बलकि जिद बन गई है आपको क्या लगता है कॉमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें